हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे पार्ट्स ऑफ बॉडी यानी कि शरीर के अंगों के नाम हिंदी और अंग्रेजी में इमेज के साथ। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहला बॉडी है फेस। फेस को सभी जानते हैं, इसे हिंदी में चेहरा कहते हैं। नेक्स्ट अगला है आइज। आइज यहाँ दो आंख हैं, इसीलिए यहाँ इसे आइज लिखा गया है, यानी कि आंखें। एक आंख के लिए सिर्फ आई, आई मीन्स आंख। नेक्स्ट है आईब्रो। आईब्रो को आंख के ऊपर वाले भाग को भौं कहते हैं, ये बाल वाले भाग को भौं कहते हैं। नेक्स्ट अगला है टंग। टंग यानी कि जीभ। अगला है माउथ। माउथ यानी कि मुंह। नेक्स्ट है तिथ। तिथ मीन्स दांत या फिर टूथ। टूथ मीन्स भी दांत। अगला है लिप्स। लिप्स मीन्स होंठ। नेक्स्ट है चिक। चिक मीन्स गाल। अगला है नोज। नोज मीन्स नाक। नेक्स्ट है फॉरहेड। फॉरहेड यानी कि कपाल या फिर माथा। ये रहा माथा का इमेज। इस भाग को हम लोग अंग्रेजी में फॉरहेड कहते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे है हेयर। हेयर मीन्स बाल। शोल्डर। शोल्डर मीन्स कंधा। नेक्स्ट है बैक। बैक मीन्स पीठ या फिर कमर। अगला है स्टोमच। स्टोमच को हिंदी में पेट कहते हैं। थ्रोट। थ्रोट मीन्स गला। नेक्स्ट है लेग। लेग मीन्स टांग या फिर पैर। अगला है नी। नी मीन्स घुटना। ये रहा घुटना का इमेज। नेक्स्ट अगला है फुट। फुट मीन्स पैर या फिर पाँव। अगला है हैंड। हैंड मीन्स हाथ। ईयर। ईयर मीन्स कान। बियर्ड। बियर्ड मीन्स दाढ़ी। नेक। नेक मीन्स गर्दन। मुस्टैक। मुस्टैच मीन्स मूछ। नेक्स्ट अगला है अगला है स्माइल फेस। स्माइल फेस यानी कि हंसमुख चेहरा। नेक्स्ट है रिस्ट। रिस्ट मीन्स कलाई। अगला है लारियंस। लारियंस मीन्स कंठ। नेक्स्ट है थंब। थंब मीन्स अंगूठा। फिंगर। फिंगर मीन्स अंगुली। लिटिल फिंगर। लिटिल फिंगर को छोटी अंगुली कहते हैं। ये रहा छोटी अंगुली का इमेज। नेक्स्ट अगला है रिंग फिंगर। रिंग फिंगर को अनामिका कहते हैं। ये रहा इस अंगुली का नाम अनामिका है, इसे रिंग फिंगर कहते हैं। नेक्स्ट अगला है इंडेक्स फिंगर। इंडेक्स फिंगर को तर्जनी कहते हैं। इस अंगुली को तर्जनी अंगुली कहते हैं। नेक्स्ट अगला है बेली। बेली को पेट कहते हैं। अगला है बॉन। बॉन मीन्स हड्डी।
प्लम, प्लम मीन्स हथेली। काल्फ, काल्फ मीन्स पिंडली, इस भाग को हम लोग पिंडली कहते हैं। नेक्स्ट है हेड, हेड को सिर कहते हैं, इस वाले भाग को सिर कहते हैं। नेक्स्ट अगला है हिप, हिप मीन्स कुल्हा, पेट के साइड वाले भाग को कुल्हा कहते हैं। नेक्स्ट अगला है स्किन, स्किन मीन्स चमड़ी या फिर त्वचा। नेल, नेल मीन्स नाखून। ब्लड, ब्लड मीन्स खून या फिर रक्त। फिस्ट, फिस्ट मीन्स मुट्ठी। नेक्स्ट है नेवल, नेवल मीन्स नाभि। एल्बो, एल्बो मीन्स कोहनी, ये रहा कोहनी का इमेज। नेक्स्ट अगला है ब्रेस्ट, ब्रेस्ट मीन्स स्तन। निप्पल, निप्पल यानी कि स्तन का अगला भाग। अगला है ब्रेन, ब्रेन मीन्स मस्तिष्क। नेक्स्ट है आई लीड, आई लीड यानी कि पलक, आंख के इस वाले भाग को पलक कहते हैं या फिर अंग्रेजी में इसे आई लीड कहते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हार्ट, हार्ट यानी कि हृदय। अगला है अल्ट्रस, अल्ट्रस मीन्स गर्भाशय, ये रहा गर्भाशय का इमेज। नेक्स्ट है टू, टू यानी कि पैर की अंगुली। थाई, थाई मीन्स जांग, ये रहा जांग का इमेज। नेक्स्ट अगला है टेम्पल, टेम्पल यानी कि कनपट्टी, इस वाले भाग को कनपट्टी कहते हैं। नेक्स्ट अगला है स्प्लीन, स्प्लीन यानी कि तिल्ली। नेक्स्ट अगला है स्पाइनर, स्पाइनर इसे रीढ़ की हड्डी कहते हैं, ये रहा स्पाइनर। नेक्स्ट अगला है सकल, सकल को हिंदी में खोपड़ी कहते हैं, इस पूरे वाले भाग को सकल कहते हैं। नेक्स्ट अगला है सलीवा, सलीवा को लार कहते हैं, बच्चे अक्सर लार निकाला करते हैं। नेक्स्ट अगला है रंप, रंप को हम लोग चुत्तड़ कहते हैं। नेक्स्ट है रिब, रिब यानी कि पसली, ये पेट के अंदर वाले हड्डी को पसली कहते हैं। नेक्स्ट अगला है पल्स, पल्स को हिंदी में नाड़ी कहते हैं, जिससे हम लोग धड़कन की गति को सुन सकते हैं हाथ में इसे स्पर्श करके। नेक्स्ट अगला है पाव, पाव यानी कि पंजा। नेक्स्ट है प्लेट, प्लेट को हम लोग हिंदी में तालू कहते हैं, मुंह के अंदर वाले इस भाग को तालू कहते हैं। नेक्स्ट अगला है नॉस्ट्रिल, नॉस्ट्रिल को नथुना कहते हैं, ये रहा नथुना का इमेज। नेक्स्ट अगला है नर्व, नर्व यानी कि नस।
नेक्स्ट अगला है मसल्स। मसल्स को हिंदी में मांसपेशी कहते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे है मोलर टीथ। मोलर टीथ को दाढ़ कहते हैं। नेक्स्ट है मिडिल फिंगर। मिडिल फिंगर को हम लोग बीच वाली अंगुली कहते हैं। नेक्स्ट है लंग। लंग मीन्स फेफड़ा। अगला है लीवर। लीवर को हम लोग हिंदी में जिगर कहते हैं। नेक्स्ट अगला है किडनी। किडनी को गुर्दा कहते हैं। ज्वाइंट। ज्वाइंट यानी कि जोड़। इस वाले भाग को जोड़ कहते हैं, जहाँ दो हड्डी आपस में जुड़े होते हैं उसे अंग्रेजी में ज्वाइंट कहते हैं और हिंदी में इसे जोड़ कहते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे है जाव। जाव को हिंदी में जबड़ा कहते हैं। जहाँ दांत सारे लगे होते हैं उसे जाव कहते हैं, यानी कि जबड़ा कहते हैं। अगला है इंटेस्टीन। इंटेस्टीन को हम लोग आंत कहते हैं। ये रहा आंत का इमेज। नेक्स्ट अगला है हील। हील यानी कि एड़ी। नेक्स्ट है आईलेस। आईलेस को बरौनी कहते हैं। आंख के ऊपर वाले भाग जहां बाल होते हैं उसे आईलेस या फिर उसे हिंदी में बरौनी कहते हैं। नेक्स्ट अगला है आई बॉल। आई बॉल को हम लोग हिंदी में नेत्र गोलक कहते हैं। नेक्स्ट है एम्ब्रियो। एम्ब्रियो को भ्रूण कहते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला है एयर ड्रम। एयर ड्रम को हम लोग कान का पर्दा कहते हैं। नेक्स्ट है चिन। चिन यानी कि इसे टुड्डी या ठोला कहते हैं। ये रहा टुड्डी का इमेज। नेक्स्ट अगला है चेस्ट। चेस्ट को छाती कहते हैं। बन। बन यानी कि बालों का जूड़ा। ये रहा बालों का जूड़ा इमेज। नेक्स्ट अगला है बॉडी। बॉडी को शरीर कहते हैं हिंदी में। अगला है आर्टरी। आर्टरी को धमनी कहते हैं। नेक्स्ट अगला है आर्मपिट। आर्मपिट को हम लोग हिंदी में कांग कहते हैं, इसे अंग्रेजी में वॉर्म भी कहते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे है आर्म। आर्म को बांह या फिर भुजा कहते हैं। नेक्स्ट है एंकल। एंकल को टखना कहते हैं। ये रहा टखना का इमेज। तो फ्रेंड्स ये थे शरीर के अंगों के नाम हिंदी और अंग्रेजी में इमेज के साथ। तो चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।